आकाशवाणी मध्य प्रदेश से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं प्रशांत सेंगर। प्रदेश भर में आज एक पेड़ मां के नाम अभियान के अंतर्गत साढ़े पाँच करोड़ पेड़ लगाए जा रहे हैं। अभियान का शुभारंभ राजधानी भोपाल के जम्बूरी मैदान के सामने मुख्यमंत्री मोहन यादव ने किया। मुख्यमंत्री ने कहा है कि एक पेड़ मां के नाम अभियान ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ाने, धरती का तापमान कम करने, भूजल स्तर को ऊपर लाने और प्रदूषण नियंत्रण में महत्वपूर्ण योगदान देने में समर्थ होगा। केवल भोपाल जिले में ही आज से एक पखवाड़े के भीतर 20 लाख पौधे लगाने का लक्ष्य रखा गया है। आज ही भोपाल जिले में विभिन्न स्थानों पर 12 लाख पौधे लगाए जाने हैं। इसी तरह प्रदेश की औद्योगिक राजधानी इंदौर में भी इक्यावन लाख पौधे लगाने के कार्यक्रम को अंतिम रूप दिया जा चुका है। सीहोर जिले में इस अभियान के तहत 15 जुलाई तक पौधरोपण किया जाएगा। दरअसल विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर 5 जून को स्वयं प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने एक पौधा लगाकर इस अभियान की शुरुआत की थी। उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ल ने आज इंदौर में कहा है कि कैंसर की प्रारंभिक पहचान और उपचार को प्राथमिकता देने की दिशा में एक बड़ा ही महत्वपूर्ण कदम उठाया गया है। इसके तहत इंदौर के एमजीएम मेडिकल कॉलेज और MY अस्पताल में डिजिटल मैमोग्राफी एवं टोमोसिंथेसिस मशीन स्थापित की गई हैं। इन मशीनों से स्तन कैंसर के मामलों की जल्द पहचान और प्रभावी उपचार संभव हो सकेगा। वन मंत्री नागर सिंह चौहान ने कहा है कि नर्मदा लिंक परियोजना से अलीराजपुर जिले की तकदीर और तस्वीर दोनों बदलेंगी। उन्होंने कहा है कि सिंचाई सुविधा बढ़ने से जिले के आर्थिक विकास के साथ साथ किसानों की आय में भी वृद्धि होगी। उन्होंने बताया कि नर्मदा लिंक परियोजना से जिले के 155 गांव के किसानों को सिंचाई की सुविधा मिलेगी, जिससे अलीराजपुर जिले के सिंचाई के रकबे में बढ़ोतरी होगी। गौरतलब है कि प्रदेश के बजट में नर्मदा लिंक परियोजना के लिए 1800 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। घरेलू पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए मध्यप्रदेश को सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार प्राप्त हुआ है। प्रदेश को मेलों और त्योहारों को बढ़ावा देने के लिए भी सर्वश्रेष्ठ राज्य से पुरस्कृत किया गया है। दिल्ली में यह पुरस्कार आईटीसीटीए संस्था द्वारा अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन एक्सपो कॉन्क्लेव और यात्रा पुरस्कार के नौवें संस्करण में कल प्रदान किए गए। बुंदेलखंड के दमोह जिले के बांदकपुर में स्थित जागेश्वरनाथ धाम अब महाकाल लोक की तर्ज पर विकसित होगा। पर्यटन, संस्कृति, धार्मिक न्यास और धर्मस्व मंत्री धर्मेंद्र सिंह लोधी ने कहा है कि जागेश्वरनाथ धाम में विराजित शिवलिंग वर्षों से लोगों की श्रद्धा और आस्था का केंद्र बने हुए हैं। उन्होंने कहा है कि जागेश्वर धाम में मंदिर परिसर का पुनर्विकास, एकात्म क्षेत्र, ध्यान और योग केंद्र, उल्लास क्षेत्र तथा प्रवेश और निकास द्वार का निर्माण किया जाएगा। श्रद्धालु जागेश्वरनाथ लोक में भगवान शिव के सभी बारह ज्योतिर्लिंगों की प्रतीकात्मक प्रतिमाओं के साथ साथ भगवान भोलेनाथ से जुड़े प्राचीन मंदिरों का चित्रों के माध्यम से दर्शन कर सकेंगे। साथ ही उनसे जुड़ी मान्यताओं और इतिहास संबंधी जानकारी भी श्रद्धालु हासिल कर सकेंगे।
बात मौसम की करते हैं। प्रदेश में इन दिनों मानसून की गतिविधियां तेज हो गई हैं। राज्य में बारिश के दो सिस्टम एक्टिव होने की वजह से पूरा प्रदेश इस समय भीग रहा है। आज ग्वालियर और चंबल संभाग में भारी बारिश का अलर्ट है। प्रदेश के बाकी जिलों में भी बारिश होनी है। मौसम विभाग ने सात, आठ और नौ जुलाई को भी तेज बारिश होने की संभावना जताई है। मौसम विभाग भोपाल के वैज्ञानिकों ने बताया है कि दो ट्रफ और तीन साइक्लोनिक सर्कुलेशन की एक्टिविटी प्रदेश में देखने को मिल रही है। इस वजह से प्रदेश भर में आंधी और बारिश का मौसम बना हुआ है। भोपाल में इस बार सामान्य से 106 प्रतिशत बारिश होने का अनुमान है। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि अब की बार भले ही मानसून तीन दिन तीन दिन देरी से पहुंचा है, लेकिन ये अच्छा बरसेगा। राजधानी भोपाल की बात करें तो यहाँ अगले चार दिन तक तेज बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। और अब इस बुलेटिन के कुछ समाचार संक्षेप में। केंद्रीय संचार मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा है कि शिवपुरी और अन्य इलाकों में किसानों को खाद की कमी नहीं आने दी जाएगी। शहडोल जिले के बुढ़ार में नेशनल हाईवे पर तैतालीस नेशनल हाईवे तैतालीस पर हुए एक सड़क हादसे में एक ही परिवार की चार महिलाओं की मौत की खबर है। दो महिलाएं गंभीर रूप से घायल भी बताई गई हैं। और निपुण भारत अंतर्गत आगरमालवा जिले में दो दिवसीय कार्यशाला आयोजित हुई। प्रादेशिक समाचारों के इस बुलेटिन में अभी इतना ही। आज्ञा दीजिए। नमस्कार।